तेजस्वी यादव का जो पूरा का पूरा गणित है वो हिल जाएगा। तेजस्वी यादव अपने बलबूते सीएम नहीं बनने वाले हैं, वो जानते हैं इस बात को। अगर वो नीतीश कुमार के साथ नहीं आते तब 2025 में उनको कोई रोक भी नहीं पाता। लेकिन अब तेजस्वी यादव का स्थिति भी इतना ठीक नहीं है कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगे तब बीजेपी को हरा दें। इस बात को वो लोग समझते हैं। लालू यादव कोई कच्चे खिलाड़ी नहीं है, वो बेवकूफ नहीं है। अब बात को समझिए, हम पढ़े एक जगह कि नीतीश कुमार दावा कर रहे हैं कि सीट बंटवारा हम इसी आधार पर करेंगे कि हमारा पिछला बार इतना सांसद है, तो कहा जा रहा है कि लालू यादव कहेंगे कि दूसरा नंबर पर केकर कितना कैंडिडेट था, इस आधार पर फैसला हो जाएगा, हम लोग देख लेंगे। लालू यादव का कैंडिडेट तो दूसरा नंबर पर था, वो तो एगो लहर था ना कि भाजपा के साथ रहकर नीतीश कुमार जीत गए। लालू यादव पीठ ठोक दिए कि तुम तो पीएम बनोगे, लेकिन लालू यादव खुद से जानते हैं कि नीतीश कुमार के नाम पर कोई नेता तैयार नहीं होगा, कोई इनका समर्थन नहीं करेगा, क्योंकि नीतीश कुमार का क्रेडिट नहीं है वैसा। तो नीतीश कुमार अपना औकात, अपना हैसियत लालू यादव को यहां दिखा रहे हैं और लालू यादव अपना औकात, अपना हैसियत वहां दिखा रहे हैं। जो जहां दिखा पा रहा है वहां पर एक दूसरे पर हावी होने का कोशिश कर रहा है और यही पूरा सहमत का खेल पर्दे के पीछे चल रहा है। जिस दिन पर्दा के आगे उभर कर आएगा उस दिन आर या पार होकर रहेगा। अब नीतीश कुमार बन गए हैं मंदिर का घंटा कि लालू यादव कहीं जाते हैं तो पीछे पीछे यो हवाई जहाज उड़ाकर जाते हैं, वो आते हैं लौट कर तो वो हवाई जहाज में बैठकर आते हैं। इनका क्या होगा कुछ पता नहीं। अब कमेटी का गठन किया गया तो कहा गया कि नीतीश कुमार एक खेल खेलते हैं, वो जब कहीं भी कुछ होता है ना तो खुद आगे नहीं आते हैं, जबकि वो अपने सहयोगी को आगे करते हैं, ललन सिंह को आगे करके ही कमेटी में सदस्य बनवाए। अब बात समझिए, राहुल गांधी, सोनिया गांधी नीतीश कुमार के नाम पर भरोसा करेंगे क्या? नीतीश कुमार का क्रेडिट इतना बिगड़ा हुआ है ना कि नीतीश कुमार के नाम पर जो दो पार्टी, दो सीट वाला पार्टी है वो भरोसा ना करे। वो कह रहे कि नीतीश बाबू का हम बात न मानेंगे, हमको भरोसा नहीं है। वो एक सपना ही तो देख कर आए कि हमको ये सब साथ रहेगा तो कुछ फ्यूचर में हम पीएम बना देगा, हम सरकार में आएंगे केंद्र में, कुछ तो सपना दिखाए होंगे। क्योंकि अगर नीतीश कुमार को रिटायर भी होना था राजनीति से, सक्रिय राजनीति से, तो बीजेपी से ज्यादा फायदा आरजेडी तो नहीं दिलाएगा। इनको कहीं राज्यपाल बना देता, हो सकता है बात करते तो उपराष्ट्रपति बना देता, ये सब पद उनका रिजर्व था। लेकिन ये छोड़कर आए तो कोई सपना होगा, कोई सपना दिखाया गया होगा, बिना इसके नीतीश कुमार तो पलटेंगे नहीं।
नीतीश कुमार ने इस लालच में विपक्ष को एकजुट किया था कि कम से कम प्रधानमंत्री हमको बना दिया जाएगा। पार्टी की तरफ से लगातार नारा लग रहा था कि देश का प्रधानमंत्री कैसा हो, नीतीश कुमार जैसा हो। हालांकि नीतीश कुमार ने यह बात कहा था कि हमें प्रधानमंत्री नहीं बनना है, लेकिन मन में लालसा था कि प्रधानमंत्री अगर बना दिया जाएगा तो अच्छा होगा। और यही शर्त भी था कि अगर नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनते हैं तो तेजस्वी यादव 2025 में बिहार के मुख्यमंत्री के दावेदार होंगे और उसके बाद जीत के बाद वो मुख्यमंत्री की कुर्सी पर भी बैठेंगे। लेकिन अब लालू प्रसाद यादव ने तेजस्वी यादव को बचाने के लिए नीतीश कुमार के हाथ में लॉलीपॉप थमा दिया है और अब कहा यह जा रहा है कि नीतीश कुमार भी तेजस्वी यादव को 2025 में कुर्सी के बदले लॉलीपॉप थमाएंगे। इसी पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ मोहित मौजूद हैं और मोहित बताएंगे कि 2025 में क्या लगता है कि नीतीश कुमार प्रधानमंत्री के चेहरा अगर नहीं बनते हैं तो तेजस्वी मुख्यमंत्री बनेंगे।
हमको तो लगता है कि खेल दोनों तरफ से हो रहा है। अब समझिए, लालू यादव एकदम जानते हैं और लालू यादव जानते हैं, छोड़ दीजिए भाई, राहुल गांधी, सोनिया गांधी नीतीश कुमार के नाम पर भरोसा करेंगे क्या? नीतीश कुमार का क्रेडिट इतना बिगड़ा हुआ है ना कि नीतीश कुमार के नाम पर जो दो पार्टी, दो सीट वाला पार्टी है, वो भरोसा ना करे। वो कह रहे कि नीतीश बाबू का हम बात न मानेंगे, हमको भरोसा नहीं है। अब लालू यादव का मजबूरी समझिए, लालू यादव चाह कर भी नीतीश कुमार को आगे नहीं कर सकते हैं, क्योंकि भरोसा ही नीतीश कुमार पर किसी को नहीं है। सबके सामने लालू यादव राहुल गांधी को कहते हैं कि हम भरोसा दिलवा रहे हैं। उनका एकदम स्टेटमेंट यही था कि हम राहुल गांधी को भरोसा दिला रहे हैं। और इसके बाद सवाल उठा कि नीतीश कुमार का क्या, आगे आगे तो नीतीश कुमार इसीलिए किए, वही गए ममता दीदी के पास, वही गए दौड़कर उड़ीसा गए, कभी कहीं गए कि हम सबको एकजुट करेंगे, वहीं से सब कुछ शुरू हुआ। और अब क्या हुआ, तो अब नीतीश कुमार बन गए मंदिर का घंटा कि लालू यादव कहीं जाते हैं तो पीछे पीछे यो हवाई जहाज उड़ाकर जाते हैं, वो आते हैं लौट कर तो वो हवाई जहाज में बैठकर आते हैं। इनका क्या होगा कुछ पता नहीं। अब कमेटी का गठन किया गया तो कहा गया कि नीतीश कुमार एक खेल खेलते हैं, वो जब कहीं भी कुछ होता है ना तो खुद आगे नहीं आते हैं, जबकि वो अपने सहयोगी को आगे करते हैं, ललन सिंह को आगे करके ही कमेटी में सदस्य बनवाए। अब बात समझिए, कल नीतीश कुमार को लग जाएगा कि तो हमको आगे नहीं बढ़ने देगा सब, तो कल वो जब यू टर्न लेंगे तो कहेंगे हम पहले ही समझ गए थे, इसीलिए तो हम कमेटी में नहीं गए, ललन बाबू को भेजे कि आप जरा देखिए समझिए ये सब क्या चाहता है, और वहां से इसीलिए हम पता लगवा रहे थे और वापस लौट आए। सरकार गिरा तो क्या हुआ, यही कहा गया। अब आइए तेजस्वी यादव पर। तेजस्वी यादव का जो पूरा का पूरा गणित है वो हिल जाएगा। तेजस्वी यादव अपने बलबूते सीएम नहीं बनने वाले हैं, वो जानते हैं इस बात को। अगर वो नीतीश कुमार के साथ नहीं आते तब 2025 में उनको कोई रोक भी नहीं पाता। लेकिन अब तेजस्वी यादव का स्थिति भी इतना ठीक नहीं है कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगे तब बीजेपी को हरा दें, इस बात को वो लोग समझते हैं। अब नीतीश कुमार अगर यहां से यू टर्न लिए तो इधर तो नीतीश कुमार का सपना लालू तोड़ रहे हैं कि पीएम नहीं बनने देंगे, संयोजक नहीं बनने देंगे, और इधर nitishkumar laluyadav के बबुआ का सपना तोड़ रहे हैं कि तुमको हम मुख्यमंत्री नहीं बनने देंगे। और यही सहमत का खेल इस वक्त पर बिहार में चल रहा है, भले पर्दे के पीछे चल रहा है, अब सामने कब आएगा शायद उसमें थोड़ी देरी है।
अच्छा, जब नीतीश कुमार एनडीए को छोड़कर गठबंधन में आए थे, महागठबंधन में, और तेजस्वी को कहा कि अब यही आगे बढ़ेंगे, इन्हीं के चेहरे पर चुनाव लड़ा जाएगा। जेडीयू में टूट हो गई, उपेंद्र कुशवाहा जेडीयू छोड़कर चले गए, और उसके बाद लालू यादव ने कहा था कि अब तू ही मालिक बारह, और उसके बाद खबर ये चली कि लालू यादव ने कहा नीतीश कुमार को कि आप दिल्ली संभालिएगा, तेजस्वी यादव बिहार संभालेंगे। लेकिन आखिर इसमें चूक कहाँ हो गई कि नीतीश कुमार को फोटो सेशन में दबा दिया जाता है, उसके बाद राहुल गांधी को कह दिया जाता है कि तुम दुल्हा बनो, हम बाराती बनेंगे। राजनीतिक अगर मायने से देखा जाए तो मतलब आप प्रधानमंत्री बनिए, हम आपके पीछे चलेंगे। तो आखिर गलती कहाँ हुई?
लालू यादव कोई कच्चे खिलाड़ी नहीं है, वो बेवकूफ नहीं है। आप बात को समझिए, हम पढ़े एक जगह कि नीतीश कुमार दावा कर रहे हैं कि सीट बंटवारा हम इसी आधार पर करेंगे कि हमारा पिछला बार इतना सांसद है, तो कहा जा रहा है कि लालू यादव कहेंगे कि दूसरा नंबर पर केकर कितना कैंडिडेट था, इस आधार पर फैसला हो जाएगा, हम लोग देख लेंगे। लालू यादव का कैंडिडेट तो दूसरा नंबर पर था, वो तो एगो लहर था ना कि भाजपा के साथ रहकर नीतीश कुमार जीत गए। नीतीश कुमार अकेले लड़े होते तो उनका भी हाल लालू यादव जैसा होता, कोई नहीं रोक पाता, वो भी उसी तरीके से कहीं एक आध दो सीट जीत पाते, और लालू यादव भी तब हो सकता है कि एक आध दो सीट जीत जाते, लेकिन कमोबेश स्थिति यही रहती। अब नीतीश कुमार के डिमांड को लालू यादव बेवकूफ नहीं है कि पूरा करते चले जाएंगे। अब नीतीश कुमार को समझिए कि लालू यादव पीठ ठोक दिए कि तुम तो पीएम बनोगे, लेकिन लालू यादव खुद से जानते हैं कि नीतीश कुमार के नाम पर कोई नेता तैयार नहीं होगा, कोई इनका समर्थन नहीं करेगा, क्योंकि नीतीश कुमार का क्रेडिट नहीं है वैसा। नीतीश कुमार राजनीति में रहे हैं, लेकिन केंद्र की राजनीति में इनका कोई पकड़ नहीं है, इनको कोई दूसरा राज्य का नेता इतना वैल्यू नहीं देता है। आप इस बात को समझिए कि लालू यादव भले दशकों से सीधे तौर पर सत्ता में नहीं है, लेकिन लालू का बनाया हुआ वो पूरा का पूरा एक सिस्टम है जिसके बदौलत लालू यादव आज भी चाहे तो दस राज्य का मुख्यमंत्री यहां पर पटना में आकर खड़ा हो जाए। लेकिन नीतीश कुमार किससे रिश्ता बनाए और किससे रिश्ता बनाकर उस रिश्ता को निभाए कि उनके कहने पर कोई दूसरा आएगा? तो नीतीश कुमार के चाहने से ना कुछ होने वाला है, ना कुछ बिगड़ने वाला है, ना कुछ बनने वाला है। लालू यादव जो कहेंगे वही होगा। और लालू बेवकूफ नहीं है कि वो अपने लड़के को दाव पर लगाकर नीतीश कुमार के लिए कुछ भी कर देंगे और कुछ ऐसा कर देंगे कि उल्टा वही फंस जाए।
और अगर नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री का दावेदार नहीं बनाया जाएगा, संयोजक नहीं बनाया जाएगा, और तब नीतीश कुमार ने साथ छोड़ दिया तो भाजपा को हराना तो मुश्किल हो जाएगा।
सबसे बड़ी चर्चा तो यही चल रही है ना कि नीतीश कुमार के पास राज्य है, वो जानते हैं कि हम यहां से हटेंगे तो तेजस्वी यादव क्या है, लालू यादव क्या है, हमारे बिना कुछ नहीं है। और नीतीश कुमार इसी बात का डर भी दिखा रहे हैं। आप सरकार में गौर करेंगे तो कोई फैसला आरजेडी का मंत्री ले, नीतीश कुमार उसको काट देते हैं। नीतीश कुमार का अधिकारी मंत्री को धक्का दे देता है, आप कहीं हटा देता है, कहता है न मानेंगे आपका हम फैसला।
अरे अधिकारी का औकात थोड़ी है कि वो मंत्री के सामने बोल दे, लेकिन कौन बुलवा रहा है? नीतीश कुमार बुलवा रहे हैं। तो नीतीश कुमार अपना औकात, अपना हैसियत लालू यादव को यहां दिखा रहे हैं और लालू यादव अपना औकात, अपना हैसियत वहां दिखा रहे हैं। जो जहां दिखा पा रहा है वहां पर एक दूसरे पर हावी होने का कोशिश कर रहा है और यही पूरा सहमत का खेल पर्दे के पीछे चल रहा है। जिस दिन पर्दा के आगे उभर कर आएगा उस दिन आर या पार होकर रहेगा।
अच्छा, आखिरी सवाल है, आखिरी सवाल ये है कि महाराष्ट्र में ये देखा गया कि लालू यादव नीतीश कुमार गए हुए थे, बेंगलुरु में तो देखा गया और पटना में देखा गया कि एकदम पास पास बैठे हुए थे, एकदम हाथ पकड़कर चलना, हाथ पकड़ के आगे बढ़ना। लेकिन महाराष्ट्र में ये देखा गया कि दोनों एक दूसरे से ना बात कर रहे थे, तस्वीर भी खिंचवाने पर लालू इसको ने, नीतीश उसको ने, कोई किसी को देख नहीं रहा था, ना किसी से बात कर रहा था। और अब खबर यह है कि अंदरूनी कलह शुरू हो गया है। तो क्या वाकई में अगर अंदरूनी कलह है तो ये कैसा कलह?
हमको लगता है कि नीतीश कुमार एक जाल में फंस गए हैं, अपने ही जाल में। वो जब सरकार छोड़कर आए तो उनका क्या फायदा हुआ? उनको कोई फायदा नहीं हुआ आरजेडी के साथ आने के लिए। वो एक सपना ही तो देख कर आए कि हमको ये सब साथ रहेगा तो कुछ फ्यूचर में हम पीएम बना देगा, हम सरकार में आएंगे केंद्र में, कुछ तो सपना दिखाए होंगे। क्योंकि अगर नीतीश कुमार को रिटायर भी होना था राजनीति से, सक्रिय राजनीति से, तो बीजेपी से ज्यादा फायदा आरजेडी तो नहीं दिलाएगा। इनको कहीं राज्यपाल बना देता, हो सकता है बात करते तो उपराष्ट्रपति बना देता, ये सब पद उनका रिजर्व था। लेकिन ये छोड़कर आए तो कोई सपना होगा, कोई सपना दिखाया गया होगा, बिना इसके नीतीश कुमार तो पलटेंगे नहीं। और ऐसा क्या हो गया भाई कि दशकों से सरकार चला रहे हैं और अचानक को इतना बुरा हो गया कि आपको सीधे बीजेपी का साथ ही छोड़ना पड़ा। नरेंद्र मोदी जब सत्ता में आ गए, एक बार सरकार चला लिए, उसके बाद आप दोबारा उनके साथ 2019 का चुनाव लड़े, तब नरेंद्र मोदी बुरा नहीं थे, और अचानक नरेंद्र मोदी इतना बुरा हो गए कि आप पलटी मार दिए। तो समझिए, एक सपना नीतीश कुमार देखे, अब वो सपना पूरा नहीं होगा तो खुल जो अंदर से खलबली मचती है वो तो मचेगी। अब वो खलबली कब तक रोक पाएगा, कब तक रोक कर नीतीश कुमार रखेंगे, यही सबसे बड़ी बात है। जब तक रखेंगे तब तक सब कुछ ठीक है, जिस दिन वो इसको खत्म करेंगे उस दिन सब खत्म है।
चलिए, तो मोहित है, लगातार बता रहे हैं कि किस तरीके से तेजस्वी यादव के हाथ में 2025 में नीतीश कुमार लॉलीपॉप थमाएंगे, क्योंकि नीतीश कुमार को लाल, लालू यादव ने लॉलीपॉप थमाया ये कहकर कि आपको प्रधानमंत्री का दावेदार बनाया जाएगा और उसके बाद आप विपक्ष को एकजुट करिए, और जब विपक्ष एकजुट हो गया तो नीतीश कुमार को ठेंगा दिखाकर लालू यादव ने सब कुछ कर दिया। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।